साथियों, मैं अनिल कुमार फिर से अपने यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो मेरा टॉपिक है वो आपको क्लास ट्वेल्थ के हिस्ट्री का जो पांचवा लेसन है आइन अकबरी कृषि संबंध, आज हम इसी के बारे में क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। तो इस चैप्टर के माध्यम से क्या होगा कि सबसे पहले हम इसके ऑब्जेक्टिव प्रश्न को उठाएंगे और इसके माध्यम से जो भी आपको क्या होगा कि जो प्रश्न आएंगे, ठीक है ना, इससे संबंधित उन सारे प्रश्नों का हम क्या करेंगे, विश्लेषण करेंगे। तो देखिए, तो सबसे पहले आपको समझना है कि आइन अकबरी और ये जो कृषि संबंध है, इससे हमें क्या होता है कि मुगलकालीन कृषि के बारे में जानकारी मिलती है। तो यहाँ पर चैप्टर को शुरू करने से पहले सबसे पहले आपको समझना होगा कि मुगल काल, क्या समझना होगा, मुगल काल। तो सबसे पहले जान लीजिए कि मुगल काल के अंतर्गत छह प्रमुख शासक हुए, ठीक है ना। छह प्रमुख शासक में जो सबसे पहला था वो आपको बाबर था, फिर आपको हुमायूं, फिर अकबर, अकबर के बाद जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। तो यह मुगल वंश के क्या है कि छह प्रमुख शासक थे, ठीक है ना। तो यहाँ से कभी-कभी प्रश्न कर लिया जाएगा कि भारत में मुगल वंश के संस्थापक कौन थे। तो देखिए, भारत में मुगल वंश के जो संस्थापक थे वे आपको बाबर थे, और बाबर ने पानीपत के प्रथम युद्ध के द्वारा क्या किया था कि भारत में मुगल वंश की नींव डाली थी। तो पानीपत के तीन युद्ध हुए हैं, इसको भी आपको याद रखना है। सबसे पहला युद्ध जो कि आपको 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच, पानीपत का दूसरा युद्ध 1556 में अकबर और हेमू के बीच, पानीपत का तृतीय युद्ध जो युद्ध हुआ था वो आपको 1761 ईस्वी में मराठा और अफगानों के बीच में हुआ था, जिसमें मराठा जो सेना का नेतृत्व किया था वो आपको सदा शिवराव भाव किया था। वहीं आपको अफगान सेना का जो नेतृत्व किया था वो आपको अहमद शाह अब्दाली ने किया था। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि वीडियो को पॉज करके बढ़िया से लिख भी लेना है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जान लेते हैं कि मुगल वंश के जो ये छह प्रमुख शासक थे, इनके शासनकाल को आपको जानना जरूरी है। तो सबसे पहले बाबर, जो कि मुगल वंश के संस्थापक थे भारत में, इनका शासनकाल 1526 से 1530 है। फिर है हुमायूं, हुमायूं का शासनकाल 1530 से 1540 है। फिर हुमायूं का शासन अगले टर्म में 1555 से 1556 है। अकबर का शासनकाल 1556 से 1605 है। अकबर को राष्ट्रीय सम्राट भी कहा जाता है, इस चीज़ को आपको याद रखना है, ठीक है ना। जहांगीर, इसका शासनकाल 1605 से 1627 है, और इसके शासनकाल में क्या हुआ था कि आपको चित्रकला का खूब विकास हुआ था, इसलिए कहा जाता है कि चित्रकला का जो चरमोत्कर्ष विकास हुआ था वो आपको जहांगीर के काल में। शाहजहां का काल 1627 से सोलह सौ अंठावन, औरंगजेब का शासनकाल सोलह सौ अंठावन से 1707। तो यह क्या हो गया कि मुगल वंश के जो हो गए वो आपको क्या हो गए कि प्रमुख शासक हो गए। इनके बारे में जानने के लिए जो हमारे पास कुछ ग्रंथ है, जैसे कि आपको बाबरनामा, इसी का फारसी अनुवाद है तुजुक ए बाबरी, इससे हमें क्या होता है कि बाबर के बारे में जानकारी मिलती है। हुमायूं नामा से हमें हुमायूं के बारे में जानकारी मिलती है। अकबरनामा, तबकात अकबरी, आइन अकबरी, इसके अलावे मुंतखब उल तवारीख, इससे हमें क्या होता है कि अकबर के बारे में जानकारी मिलती है। तुजुक ए जहांगीरी से, और इसके अलावे इकबाल नामा ए जहांगीरी से हमें जहांगीर के बारे में जानकारी मिलती है। पादशाह नामा, चार चमन, इससे हमें शाहजहां के बारे में जानकारी मिलती है। बादशाह नामा से हमें शाहजहां के बारे में जानकारी मिलती है।
आलमगीरनामा से हमें औरंगजेब के बारे में जानकारी मिलती है। मुंतखब उल लुबाब से हमें क्या होता है कि औरंगजेब के बारे में जानकारी मिलती है। तो कभी-कभी क्या होते हैं कि इन प्रश्न <coughs> मतलब कि ग्रंथों के लेखक के नाम भी जो होते हैं वो आपको पूछ दिए जाते हैं। जैसे बाबरनामा के लेखक कौन थे तो वो आपको बाबर थे। हुमायूं नामा के लेखक कौन थे तो आपको गुलबदन बेगम, यानी कि हुमायूं नामा के जो मतलब क्या कहते हैं कि जो लेखिका थी वो आपको गुलबदन बेगम थी। अकबरनामा आइन अकबरी के लेखक जो थी मतलब जो थे वो आपको अबुल फजल थे। तबकात अकबरी के लेखक निजामुद्दीन अहमद। मुंतखब उल तवारीख के लेखक अब्दुल कादिर बदायूनी जो कि अकबर के क्या थे कि आपको समकालीन इतिहासकार थे। तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर के द्वारा लिखा गया है। इकबाल नामा ए जहांगीरी मोतबिद खान बख्शी के द्वारा लिखा गया है। पादशाहनामा मोहम्मद अमीन कजविनी के द्वारा लिखा गया है। चार चमन चंद्रभान ब्राह्मण के द्वारा लिखा गया है। बादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौरी के द्वारा लिखा गया है। आलमगीर नामा काजिम सिराजी के द्वारा लिखा गया है। जबकि मुंतखब उल लुबाब जो है वो आपको खाफी खां के द्वारा लिखा गया है। तो ये सभी जो ग्रंथ है जिससे हमें मुगलकालीन इतिहास के बारे में क्या होती है, जानकारी मिलती है। क्या होती है, जानकारी मिलती है। तो इन सभी मुगल ग्रंथों में से आज जो मुझे मुख्य रूप से पढ़ना है वो आपको क्या पढ़ना है, तो आपको यानी कि अकबरनामा और आइन अकबरी। फिर यहाँ से कभी कभी प्रश्न कर लिया जाएगा कि कौन से ऐसे दो मुगल बादशाह थे जिसने स्वयं अपनी आत्मकथा लिखा था, तो वो आपको बाबर था जिसकी आत्मकथा बाबरनामा जो कि तुर्की भाषा में लिखा गया था। वहीं आपको तुजुक ए जहांगीरी जो कि जहांगीर के द्वारा लिखा गया था। यानी कि कुल मिलाकर बात यह हुई कि बाबर और जहांगीर दो ऐसे मुगल बादशाह थे जिन्होंने स्वयं अपनी आत्मकथा को क्या किया था, लिखा था। तो आइए इस चैप्टर को हम लोग क्या करते हैं कि अब शुरू करते हैं, ठीक है ना। तो देखिए इसका जो पहला प्रश्न है वह क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिए। अकबर ने अबुल फजल से अपने स्वयं के काल का इतिहास लिखवाया, प्राचीन काल में ऐसी परंपरा कहाँ थी? तो देखिए प्राचीन काल में क्या था कि दरबारियों के द्वारा इतिहास लिखवाने की जो परंपरा थी वो आपको चीन में थी। तो इसी से प्रेरित होकर अकबर ने क्या किया था कि अबुल फजल से अपने स्वयं के काल का क्या किया था, इतिहास लिखवाया था। तो एक का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपको क्या हो जाएगा, चीन। दो में अकबरनामा एवं आइन अकबरी के अनुवादक कौन है? तो देखिए अकबरनामा और आइन अकबरी के जो अनुवादक है बेवरिज, जेरेट, ब्लाचमैन, इनमें से सभी, तो ये सभी हो जाएंगे। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि ये जो अकबरनामा है जो कि फारसी भाषा में लिखा गया है, आइन अकबरी जो कि फारसी भाषा में लिखा गया है, तो इसको जो लिखने वाले थे वो आपको अबुल फजल थे। लेकिन बाद में चलकर इसका क्या हुआ था, अंग्रेजी अनुवाद हुआ था। तो अकबरनामा का अंग्रेजी अनुवाद जो किया था वो आपको हेनरी बेवरिज ने किया था, जबकि आपको आइन अकबरी का जो अंग्रेजी अनुवाद किया था वो आपको जेरेट और ब्लैकमैन ने किया था। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। अगर आपसे एक नंबर में प्रश्न किया जाता है कि अकबरनामा और आइन अकबरी के लेखक कौन है, तो अबुल फजल। अकबरनामा का अंग्रेजी अनुवाद कौन किया था, श्रीमती हेनरी बेवरिज। आइन अकबरी का अंग्रेजी अनुवाद कौन किया था, तो वो आपको जेरेट और ब्लाचमैन ने किया था। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि वीडियो को पॉज करके बढ़िया से लिख लेना है। फिर आपका यहाँ से प्रश्न आएगा कि सर ये जो अकबरनामा है ये कितने खंडों में विभक्त है? तो देखिए अकबरनामा को तीन खंडों में बांटा गया है, जबकि आपको आइन अकबरी जो है ये आपको पांच खंडों में क्या है, विभक्त है। तो यहाँ से एक प्रश्न आएगा कि सर आइन अकबरी और अकबरनामा से मुख्यतः हमें किस शासक के बारे में जानकारी मिलती है? तो वह हमें अकबर के बारे में जानकारी मिलती है। किसके बारे में जानकारी मिलती है? अकबर के बारे में, ठीक है ना। तो क्या हुआ था कि ये जो आपको अकबरनामा है इसके जो तीन खंड है, इसके जो प्रथम खंड है उस प्रथम खंड में क्या है कि अकबर के पूर्वजों के बारे में, अकबर के जन्म के बारे में एवं अकबर के जो शासनकाल है उसके सत्रहवें वर्ष तक की जानकारी जो है वो आपको मिलती है। यानी कि पंद्रह सौ छप्पन से आपको पंद्रह सौ तिहत्तर से चौहत्तर ईस्वी तक की जो जानकारी है वो आपको अकबरनामा के प्रथम खंड में मिलती है। और इसी खंड में अकबर के पूर्वजों के बारे में, अकबर के जन्म के बारे में भी जानकारी मिलती है। तो यहाँ से बात आया अकबर के जन्म, तो ये आपको याद रखिएगा पंद्रह अक्टूबर पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी को, तो इस चीज़ को आपको याद रखना है। फिर है अकबरनामा का द्वितीय खंड। तो देखिए अकबरनामा के द्वितीय खंड में अकबर के शासनकाल के सत्रहवें वर्ष से लेकर छियालीसवें वर्ष तक, यानी कि पंद्रह सौ तिहत्तर से लेकर सोलह सौ दो ईस्वी तक की जो जानकारी है वो हमें द्वितीय खंड से मिलती है। किससे मिलती है? द्वितीय खंड से। फिर है तृतीय खंड। तो देखिए तृतीय खंड जो है यह क्या है कि अकबरकालीन इतिहास की क्या है, आत्मा है। यानी कि ये जो तृतीय खंड है अकबरनामा का उसे क्या कहा जाता है? तो अकबरकालीन इतिहास की आत्मा कहा जाता है। तो ये जो अकबरनामा है इसी का जो तृतीय खंड है वो आपको आइन अकबरी है। तो कभी कभी प्रश्न कर लिया जाएगा कि आइन अकबरी क्या है, तो अकबरनामा का तृतीय खंड है। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि वीडियो को पॉज करके बढ़िया से देख लेना है। फिर एक नंबर प्रश्न आएगा अकबरनामा कितने खंडों में विभक्त है, तो वो आपको तीन खंडों में, और आइन अकबरी जो है वो आपको पाँच भागों में क्या है, विभक्त है। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि वीडियो को पॉज करके बढ़िया से देख लेना है, ठीक है ना। फिर यहाँ से एक प्रश्न आता है कि आइन अकबरी कितने खंडों में विभक्त है, तो ये आपको पाँच खंडों में विभक्त है। तो इसके जो प्रथम खंड है उसमें आपको शाही घराने के जो विभिन्न विभाग है, टकसाल है, खदान के मूल्य है, ठीक है ना, शाही अस्तबल है, इस सब के बारे में क्या होती है कि जानकारी मिलती है। द्वितीय भाग में मुगलकालीन सैन्य व्यवस्था के बारे में जानकारी मिलती है, यानी कि आइन अकबरी के जो द्वितीय भाग है उसमें मुगलकालीन सैन्य व्यवस्था के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है ना। उसके बाद फिर आएगा कि इसका जो तृतीय भाग है उसमें किसकी जानकारी मिलती है, तो देखिए अकबर ये जो आइन अकबरी है इसके तृतीय भाग में कृषि एवं भू राजस्व संबंधी ब्यौरे जो है वो आपको दिए गए हैं, ठीक है ना। यानी कि कौन सी प्रकार की फसलें होती थी, जैसे रबी फसल, ठीक है ना, इसके अलावा आपको खरीफ फसल, ठीक है ना, इस सब पर जो मालगुजारी की दरें निर्धारित की गई थी, इस सबकी जो चर्चा है वो आपको तृतीय भाग में। मतलब सीधे समझिए कि अकबरनामा सॉरी आइन अकबरी के जो तृतीय भाग है उसमें क्या है कि अकबरकालीन कृषि और भूराजस्व संबंधी जो ब्यौरा है वो दिया गया है। चतुर्थ भाग में क्या कि अकबर जो था धार्मिक रूप से जो सहिष्णु सहिष्णु था, जिस कारण उसने हिंदुओं के विभिन्न धारणाओं जैसे नक्षत्र, विद्या, चिकित्सा, दर्शन, इस सब प्रथा का उसका क्या किया गया कि विवरण दिया गया है, ठीक है ना। चतुर्थ भाग में क्या है कि हिंदू की विभिन्न धारणाओं, नक्षत्र विद्या, चिकित्सा, दर्शन, इस सब के बारे में चर्चा किया गया। और पांचवें भाग में जो है अकबर की क्या है कि सूक्तियों, किंवदंतियों, ठीक है ना, आदर्शों के साथ साथ स्वयं अबुल फजल की संक्षिप्त जीवनी भी जो है वो आपको आइन अकबरी के पाँचवें भाग में दी गई है। तो इन सारे चीज़ों को आपको वीडियो को पॉज करके क्या करना है कि बढ़िया से देख लेना है, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न जो है वह क्या कर रहा है, ध्यान से सुनिए कि तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था। तो देखिए तंबाकू का सेवन जो है सर्वप्रथम क्या हुआ था कि आपको मुगल सम्राट अकबर के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? मुगल सम्राट अकबर के द्वारा किया गया था। तो ये जो अकबर है इसने क्या किया था कि ये जो तंबाकू है, ठीक है ना, इस तंबाकू को क्या किया था कि 1604 ईस्वी में इसने क्या किया था कि हुक्का के रूप में इसका प्रयोग किया था। कैसे किया था? हुक्का के रूप में, यानी कि <clears throat> तंबाकू का सेवन करने वाला जो प्रथम मुगल सम्राट था वो आपको अकबर था। तो अकबर ने 1604 ईस्वी में क्या किया था कि हुक्का के रूप में इसका क्या किया था, प्रयोग किया था, ठीक है ना। लेकिन इसे क्या हो गया कि हुक्का पीते समय जो था इसे खांसी आ गई, उसके बाद इसने क्या किया कि तंबाकू का जो मतलब सेवन था वह बंद कर दिया, ठीक है ना। लेकिन क्या हुआ था कि जब अकबर का पुत्र जहांगीर शासक बना तो इसने क्या किया कि तंबाकू के जो सेवन था उस पर क्या कर दिया, प्रतिबंध लगा दिया। क्या कर दिया? प्रतिबंध लगा दिया। तो अगर आपसे प्रश्न किया जाता तीन नंबर कि तंबाकू का सेवन सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने किया था, तो वह आपको अकबर ने किया था। वहीं तंबाकू पर प्रतिबंध किस शासक ने लगाया था, तो आपको जहांगीर ने लगाया था। चलिए चार में क्या कर रहा है कि किस ग्रंथ में आदम से लेके अकबर के काल तक का इतिहास मिलता है। तो देखिए ये जो अकबरनामा है, इस अकबरनामा में क्या है कि आदम से लेके अकबर के काल तक का क्या होता है कि इतिहास मिलता है। तो चार का सही आंसर जो हो जाएगा वो आपको बी हो जाएगा। चलिए पाँच में, शिकार के समय रास्ते में पड़ने वाले गांव में भू राजस्व संबंधी जानकारी किस सम्राट ने सर्वप्रथम प्राप्त की थी? तो यह आपको अकबर ने प्राप्त किया था। किसने प्राप्त किया था? अकबर ने। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि बढ़िया से देख लेना है। तो आप जानते ही होइएगा कि अकबर के समय में क्या था कि मुगल साम्राज्य जो था वह पंद्रह प्रांतों में विभक्त था। शाहजहां के समय में सत्रह प्रांत हो गए, औरंगजेब के काल में जो था वो आपको इक्कीस प्रांत हो गए, ठीक है ना। तीन प्रांतों में क्या था कि भूमि बंदोबस्त किस प्रकार से थी, ठीक है ना, यहाँ से किस प्रकार से कर वसूले जा सकते थे, ठीक है ना। तो इस सब के बारे में क्या आती है कि हमें जो जानकारी मिलती है वो आपको कहीं ना कहीं आइन अकबरी से मिलती है। तो आपको पता होगा कि अकबर ने भू राजस्व दर को क्या करने के लिए, सुधार करने के लिए, ठीक है ना, भूमि की सही पैमाना कराने के लिए क्या किया था कि आपको <clears throat> पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में अकबर के द्वारा आइन ए दसाला पद्धति, मतलब कि आइन ए दसाला जो एक आज्ञा पत्र था उसको क्या किया गया था, जारी किया गया था। तो यहाँ से एक नंबर में प्रश्न आएगा कि आइन ए दसाला पत्र किसने जारी किया था, तो वह आपको अकबर ने जारी किया था पंद्रह सौ बिरासी में, और टोडरमल को दीवान अशरफ नियुक्त किया था, यानी कि भूमि विभाग का अध्यक्ष। तो आपसे प्रश्न किया जाएगा कि पंद्रह सौ बिरासी में अकबर ने किसे दीवान अशरफ नियुक्त किया था, यानी कि भूमि विभाग का अध्यक्ष नियुक्त किया था, तो आपको टोडरमल को, टोडरमल कौन था, तो वह आपको अकबर का वित्त मंत्री था। किसका वित्त मंत्री था? अकबर का वित्त मंत्री। तो इन सारे चीज़ों को आपको बढ़िया से क्या करना है कि देख लेना है। फिर यहाँ से एक प्रश्न आएगा अगला प्रश्न जो है देखिए क्या कर रहा है कि तंबाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया? तो तंबाकू पर जो प्रतिबंध लगाया था वह आपको क्या हुआ था कि यानी कि ध्यान से सुनिएगा कि तंबाकू पर प्रतिबंध लगाने वाला जो शासक था वह आपको यानी कि जहांगीर था, जबकि तंबाकू का सेवन जो सर्वप्रथम किया था वह आपको कौन किया था? तो अकबर ने किया था। कौन किया था? अकबर ने किया था। तो इन सारे चीज़ों को आपको बढ़िया से क्या कर लेना है कि देख लेना है, ठीक है ना। तो छठा नंबर प्रश्न का सही आंसर जो हो जाएगा वो आपको जहांगीर हो जाएगा। चलिए सात में साम्राज्यवादी इतिहासकार कौन है? तो देखिए साम्राज्यवादी इतिहासकार जो है वो आपको डब्ल्यू एच मोरलैंड है। कौन है? डब्ल्यू एच मोरलैंड। तो सात का सही आंसर जो हो जाएगा वो आपको क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। आठ में भारत में तंबाकू का पौधा कहाँ से लाया गया था? तो देखिए भारत में तंबाकू का पौधा जो है वो आपको पुर्तगालियों के द्वारा पुर्तगाल से लाया गया था। तो आठ का सही आंसर जो जाएगा वो आपको सी हो जाएगा। तो कभी कभी यहाँ से प्रश्न पूछ लिया जाएगा कि भारत आने वाला जो प्रथम क्या था कि आपको पुर्तगाली था वह कौन था? तो देखिए भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली जो था वो आपको कौन था? तो वह जो था आपको ये क्या कहते हैं कि आपको वास्को डिगामा, और वास्को डिगामा सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे ईस्वी को क्या हुआ था कि भारत आया था। कहाँ आया था? भारत आया था। और भारत के जो केरल राज्य है उसके कालीकट तट पर क्या हुआ था कि पहुंचा था, ठीक है ना। तो इन सारे चीज़ों को आपको याद रखना है। तो कभी कभी प्रश्न कर लिया जाएगा कि ये जो वास्को डिगामा है केरल के काली तट मतलब केरल के कालीकट तट पर कब पहुंचा था? तो सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को, ठीक है ना, जहां उसका भव्य स्वागत राजा जामोरिन के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा? राजा जामोरिन के द्वारा किया गया था। तो आठ का जो सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि भारत में तंबाकू का पौधा पुर्तगाल से पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया था। चलिए नौ में आइन अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया बांटा गया था? तो देखिए आइन अकबरी के अनुसार भूमि को चार भागों में बांटा गया था। कितने भागों में बांटा गया था? चार भागों में बांटा गया था। तो कभी कभी प्रश्न कर लिया जाएगा कि बताइए कि भूमि के वह चार वर्ग कौन कौन थे? तो उसमें सबसे पहला पोलज था। कौन था? पोलज था। दूसरा जो था वो आपको परती था, और तीसरा जो था वो आपको छच्छर था, और चौथा जो था बंजर था। यानी कि आइन अकबरी के अनुसार भूमि को क्या किया गया था कि आपको चार वर्गों में बांटा गया था। पहला जो भूमि था वो आपको पोलज था, ठीक है ना, जो कि आपको सबसे अधिक उपजाऊ होती थी, और इसमें वर्ष में क्या होता था कि कम से कम दो फसलें प्राप्त की जाती थी, खरीफ फसल और रबी फसल, ठीक है ना। वहीं परती भूमि जो होती थी जिस पर लगातार दो से तीन वर्ष तक खेती कर दिया जाता था, फिर जब भूमि की उर्वरा शक्ति समाप्त हो जाती थी तो उसको एक वर्ष के लिए परती छोड़ दिया जाता था, ठीक है ना। तीसरा था छच्छर भूमि। तो यह वह भूमि होती थी जो कृषि योग्य होने या उर्वरा शक्ति प्राप्त करने के लिए क्या होता था कि इसको तीन से चार वर्ष के लिए मतलब खाली छोड़ दिया जाता था। छच्छर भूमि को मतलब कि उर्वरा शक्ति प्राप्त करने के लिए क्या होता था कि तीन से चार वर्ष के लिए खाली छोड़ दिया जाता था। बंजर भूमि यह सबसे निम्न कुटी मतलब कि कोटि का भूमि था जो पाँच वर्ष के लिए क्या होता था कि खाली छोड़ दिया जाता था। तो यही आपका प्रश्न कर रहा है कि आइन अकबरी के अनुसार भूमि को कितने वर्गों में बांटा गया है? तो आपको चार भागों में, वह भाग कौन कौन है? तो पोलज है, परती है, छच्छर है और आपको कौन है? बंजर है। तो सबसे अच्छे किस्म की भूमि जो थी कौन थी? पोलज। और सबसे खराब किस्म का जो था वह कौन था? तो वह आपको मतलब क्या कहते हैं कि बंजर था। तो इन सारे चीज़ों को आपको बढ़िया से क्या कर लेना है कि वीडियो को पॉज करके अच्छे से देख लेना है। जहाँ भी दिक्कत होगी आप लोग कमेंट करके बताएंगे, और आप लोगों को क्लास कैसी लग रही है आप लोग जरूर कमेंट कीजिए, ठीक है ना। इससे क्या होगा कि हम अपने अंदर कुछ इंप्रूव करेंगे, जो भी इसमें कमी रहेगी उसको क्या करेंगे, पूरा करेंगे। चलिए अगले प्रश्न को चलते हैं। दस नंबर प्रश्न क्या करा है कि सन 1600 ईस्वी से 1700 ईस्वी के बीच भारत की आबादी लगभग बढ़ी थी। तो देखिए सन 1600 से लेके 1700 ईस्वी के बीच भारत की आबादी जो थी वो आपको 5 करोड़ बढ़ी थी। कितना बढ़ी थी? 5 करोड़ बढ़ी थी, ठीक है ना। तो अभी भारत की आबादी कितना है? तो अभी जो भारत की आबादी है 2011 की जनगणना के अनुसार वो आपको 121 करोड़ है, लेकिन अभी अगर हम वर्तमान में चर्चा करते हैं तो वो आपको 136 करोड़ से भी क्या है, अधिक है। और भारत में सबसे अधिक आबादी वाला राज्य जो है उत्तर प्रदेश है, जबकि सबसे कम आबादी वाला राज्य जो है वह सिक्किम है। तो देखिए इन सारे चीज़ों को आप क्या कीजिएगा कि पॉइंट करके लिखते चलिएगा, ठीक है ना। ऑब्जेक्टिव के फेयर में बनाते इसको चलिएगा। इससे क्या फायदा होंगे आपको कि इससे भूगोल के भी जो एक आध क्वेश्चन होते हैं वो आपको पकड़ा जाएंगे, कुछ पॉलिटिकल के भी क्वेश्चन आपको पकड़ा जाएंगे, ठीक है ना। चलिए ग्यारह में अबुल फजल कृत आइन अकबरी में किस शासक का वर्णन है? तो देखिए अबुल फजल कृत जो आइन अकबरी है इसमें क्या है कि आपको अकबर के बारे में चर्चा किया गया। किसके बारे में? अकबर के बारे में, क्योंकि शुरू में ही बताए थे कि आइन अकबरी और अकबरनामा से हमें विशेषता क्या होता है कि आपको अकबर के बारे में जानकारी मिलती है। किसके बारे में? अकबर के बारे में। और अकबर को राष्ट्रीय सम्राट कहा जाता है और अकबर का शासनकाल पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच है, ठीक है ना। तो इन सारे चीज़ों को आपको बढ़िया से क्या करना है, याद रखना है। चलिए बारह में क्या करा है, अकबरनामा की रचना किसने किया था? तो देखिए अकबरनामा और आइन अकबरी इस दोनों की जो रचना किया था वो आपको अकबर ने किया, सॉरी क्या कहते हैं, अबुल फजल ने किया था। कौन किया था? अबुल फजल। तो अगर आपसे प्रश्न किया जाता है कि अकबरनामा और आइन अकबरी की रचना कौन किया था तो हम क्या कहेंगे, तो वो आपको मतलब कि अबुल फजल ने किया था, ठीक है ना। तो बारह का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपको क्या हो जाएगा, तो डी हो जाएगा अबुल फजल, ठीक है ना। चलिए उसके बाद है तेरह में कुतुब मीनार का निर्माण किसने आरंभ किया था? तो देखिए कुतुब मीनार का निर्माण जो है वो आपको कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा क्या किया गया था, आरंभ किया गया था। तो ये जो कुतुबुद्दीन ऐबक है यह आपको सूफी संत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की स्मृति में बनाया गया था, ठीक है ना। तो ये जो कुतुब मीनार है, ठीक है ना, ये आपको दिल्ली में स्थित है। कहाँ स्थित है? दिल्ली में स्थित है। तो ये जो कुतुब मीनार है इसका निर्माण कार्य जो शुरू करवाया था कुतुबुद्दीन ऐबक, जबकि इसके निर्माण कार्य को पूर्ण करवाया था उसके आर्टिफिशियल बेटा यानी कि उसके जो दामाद था इल्तुतमिश ने उसको क्या किया था कि पूरा करवाया था। जबकि इसके मरम्मत कार्य को फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया था, करवाया था। तो यहाँ से कभी-कभी प्रश्न कर लिया जाएगा कि बताइए कि ये जो कुतुब मीनार है, ठीक है ना, इसकी ऊंचाई कितनी है? तो देखिए कुतुब मीनार की जो ऊंचाई है वो आपको दो सौ अट्ठासी फुट यानी कि साढ़े बहत्तर मीटर के आसपास है, या कहीं कहीं तिहत्तर मीटर भी आपको देखने को मिलेंगे। तो याद रखिएगा कि कुतुब मीनार की जो ऊंचाई है वो आपको बहत्तर दशमलव पाँच मीटर या तिहत्तर मीटर।
फुट में कहेगा तो दो सौ अठासी फुट। कुतुब मीनार कहाँ है? दिल्ली में है। और कुतुब मीनार जो है यूनेस्को की विरासत सूची में क्या किया गया है, किसको शामिल किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे में। तो इन चीज़ों को भी आपको बढ़िया से याद कर मतलब कि रखना है कि कुतुब मीनार को यूनेस्को की विरासत सूची में कब शामिल किया गया था, उन्नीस सौ तिरानवे में। तो इन सारे चीज़ों को आपको वीडियो को पॉज करके बढ़िया से देख लेना है। चलिए चौदह में अकबर का वित्त मंत्री कौन था? तो देखिए अकबर का जो वित्त मंत्री था वो आपको टोडरमल था। कौन था? टोडरमल था। तो इन चीज़ों को आपको याद रखना है। और टोडरमल को अकबर ने क्या किया था कि दीवान अशरफ नियुक्त किया था कब? तो पंद्रह सौ बिरासी में। और अपना वित्त मंत्री भी इसे क्या किया था, बनाया हुआ था। तो इन चीज़ों को आपको क्या करना है कि बढ़िया से वीडियो को पॉज करके लिखते भी चलना है। चलिए पंद्रह में आइन अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो देखिए आइन अकबरी जो है वो आपको पांच भागों में विभक्त है, जबकि अकबरनामा कहता तो वो आपको तीन भाग। देखिए अकबरनामा तीन भाग में और आइन अकबरी पांच भाग में। अकबरनामा का जो तृतीय भाग है, ठीक है ना, गौर से सुनिएगा, अकबरनामा का जो तृतीय भाग है वही आपको आइन अकबरी है। तो आइन अकबरी और अकबरनामा इस दोनों के जो लेखक है वो आपको अबुल फजल है। और आप लोग क्या करेंगे कि वीडियो को अच्छे तरीके से क्या करेंगे कि मतलब कि मतलब देखेंगे, जो भी समस्याएं होंगी वो हमसे क्या करेंगे कमेंट करके पूछेंगे, ठीक है ना। चलिए अब हम चलते हैं सोलह नंबर प्रश्न की ओर। देखिए क्या कर रहा है, आइन अकबरी किसने लिखा था? यह आपको अबुल फजल ने। चलिए सत्रह में दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित किया था? तो देखिए दिल्ली से दौलताबाद मोहम्मद तुगलक ने अपनी राजधानी को क्या किया था, परिवर्तित किया था। तो यहाँ से एक प्रश्न आएगा कि ये जो मोहम्मद बिन तुगलक है इसका संबंध किस वंश से है? तो देखिए मोहम्मद बिन तुगलक का जो संबंध है वो आपको तुगलक वंश से और इसका शासनकाल तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ इक्यावन है। तो इसी ने दिल्ली की जनता को मतलब दंडित करने के उद्देश्य से क्या किया था कि राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद लाया था। तो देखिए यहाँ पर हम चर्चा कर दिए दिल्ली सल्तनत की। तो सुनिए सबसे पहले कि दिल्ली सल्तनत का शासनकाल बारह सौ छह से पंद्रह सौ छब्बीस है, मतलब कि दिल्ली सल्तनत की स्थापना बारह सौ छह में हुई थी और इसका अंत जो था वो आपको पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था। दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत क्या हुआ था कि पांच राजवंशों ने शासन किया था। उसमें सबसे पहला वंश जो था दास वंश या गुलाम वंश या ममलुक वंश। तो इसको हम दास वंश, गुलाम वंश या ममलुक वंश इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके सभी शासक जो होते थे वह लगभग एक दूसरे के गुलाम थे। दूसरा वंश जो था वो आपको खिलजी वंश, तीसरा वंश तुगलक वंश, चौथा वंश जो था वो आपको सैयद वंश और पांचवा वंश दिल्ली सल्तनत का जो कि अंतिम वंश था वो आपको लोदी वंश था। तो यहाँ से एक प्रश्न और आएगा कि सर ये जो गुलाम वंश है इसके संस्थापक कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक। फिर इसके बाद ये जो खिलजी वंश है इसके संस्थापक जलालुद्दीन खिलजी। फिर इसके बाद एक प्रश्न और आएगा कि तुगलक वंश के संस्थापक तो गयासुद्दीन तुगलक, सैयद वंश के संस्थापक खिज्र खां, लोदी वंश के संस्थापक बहलोल लोदी। तीन सारे वंशों के और इसके संस्थापकों का नाम याद रखिएगा जो दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत शासन किया। फिर यहाँ से एक प्रश्न आएगा कि सर गुलाम वंश का शासनकाल कब से कब तक था? तो बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे। खिलजी वंश का शासनकाल बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस, तुगलक वंश का तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह, सैयद वंश का चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन, फिर आपका लोदी वंश का चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस।
तो लोधी वंश के जो अंतिम शासक थे इब्राहिम लोधी, इसी को परास्त करके क्या हुआ था कि भारत में मुगल वंश की क्या हुई थी, नींव पड़ी थी और दिल्ली सल्तनत का क्या हो गया था कि अंत हो गया था। तो इन सारे चीज़ों को आपको वीडियो को पॉज करके बढ़िया से देख लेना है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको एक से लेके ये सत्रह नंबर तक के जो प्रश्न है आसानी से क्लियर हो गए होंगे। चलिए अब हम बात करते हैं आगे रिक्त स्थानों की पूर्ति करने में, ठीक है ना। तो देखिए क्या करा है कि महापंडित एवं त्रिपिटकाचार्य डॉट डॉट को कहा जाता है। तो देखिए महापंडित एवं त्रिपिटकाचार्य जो है वो आपको राहुल सांकृत्यायन को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? राहुल सांकृत्यायन को कहा जाता है। और राहुल सांकृत्यायन ने क्या किया था कि घुमक्कड़ शास्त्र, ठीक है ना, गौर से सुनिएगा, घुमक्कड़ शास्त्र और घुमक्कड़ स्वामी जैसे पुस्तकों को क्या किए थे, लिखे थे। और राहुल सांकृत्यायन जो थे वह बौद्ध धर्म से प्रभावित थे। किससे प्रभावित थे? बौद्ध धर्म से। तो वहीं एक नंबर प्रश्न करा है कि महापंडित और त्रिपिटकाचार्य डॉट डॉट को कहा जाता है। तो देखिए महापंडित और त्रिपिटकाचार्य जो है वो आपको राहुल सांकृत्यायन को कहा जाता है। चलिए दो में, प्रथम श्रेणी की भूमि जिसमें हर हर वर्ष फसल ली जाती थी कहलाती थी, तो वह आपको पोलज कहलाती थी। क्योंकि अभी बताएं कि पोलज पर क्या होता था कि साल में कम से कम दो फसलें जो होती थी वो आसानी से उगाई जाती थी और यह आपको क्या था कि सबसे उपजाऊ भूमि होती थी। तो दो का सही आंसर हो जाएगा आपको पोलज, जबकि सबसे कम उपजाऊ भूमि जो होता था वो आपको बंजर होता था, ठीक है ना, जो कि सबसे निम्न कोटि का क्या था, भूमि था। चलिए तेरह में, सॉरी तीन में, आइन अकबरी में अकबरकालीन डॉट डॉट सूबों का वर्णन मिलता है। तो देखिए ये जो आइन अकबरी है, ठीक है ना, इसमें अकबरकालीन पंद्रह सूबों की क्या होती है कि जानकारी मिलती है, क्या मिलती है, जानकारी मिलती है, ठीक है ना। तो तीन का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपको पंद्रह हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पंद्रह। चलिए चार में पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में अकबर ने टोडरमल को डॉट डॉट नियुक्त किया था। तो देखिए पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में अकबर ने टोडरमल को दीवान ए अशरफ क्या किया था, नियुक्त किया था। जब अकबर के द्वारा क्या हुआ था कि आइन दसाला पत्ती को शुरू किया गया था तब। चलिए पाँच में बाबरनामा ग्रंथ डॉट डॉट ने लिखा था। तो देखिए बाबरनामा ग्रंथ जो है वो आपको बाबर के द्वारा तुर्की भाषा में लिखा गया था, जबकि इसी का फारसी अनुवाद पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में अब्दुल रहीम खान ए खाना के द्वारा तुजुक ए बाबरी के नाम से हुआ था। तो इन चीज़ों को आपको बढ़िया से याद रखना है। तो पाँच वही कह रहा है कि बाबरनामा ग्रंथ डॉट डॉट ने लिखा था, तो यह आपको बाबर ने लिखा था। चलिए छः में अकबर का शासनकाल डॉट डॉट से डॉट डॉट था। तो देखिए अकबर का शासनकाल पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच था। फिर अगला, कुएं से सिंचाई मतलब सिंचाई हेतु डॉट डॉट का उपयोग होता था। तो देखिए कुएं से सिंचाई हेतु रहटों का क्या होता था कि प्रयोग होता था। तो मुगल काल में क्या होता था कि सिंचाई रहटों से, ठीक है, होता था। इसके अलावा आपको तालाब से, नहरों से, इन सबसे क्या होता था कि आपको मतलब सिंचाई होता था। आठ में क्षेत्रफल की इकाई बीघा मुगल काल में डॉट डॉट होती थी, तो ये आपको साठ गुने साठ गज यानी कि छत्तीस सौ वर्ग गज होती थी। तो इन सारे चीज़ों का आपको क्या करना है कि बढ़िया से देख लेना, जहाँ भी दिक्कत होगी आप लोग कमेंट करके बताएंगे, आपकी समस्या का हम समाधान करने का प्रयास करेंगे। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कर रहा है।
बाबरनामा बाबर की आत्मकथा है, तो यह कथन जो है बिल्कुल क्या है कि आपको सत्य है, ठीक है ना। तो ये जो बाबरनामा है, ठीक है ना, इसकी जो भाषा थी वो आपको तुर्की थी। तो इन चीज़ों को आपको बढ़िया से याद रखना है। दो में अकबरनामा अकबर की आत्मकथा है, तो यह आपको क्या है, गलत है। क्या है, गलत है। क्या है, गलत है, क्योंकि अकबरनामा जो है अबुल फजल के द्वारा लिखा गया क्या है कि एक मुगलकालीन ग्रंथ है। तो दो जो हो जाएगा वो आपको असत्य है। तीन में अकबरनामा मूलतः फारसी भाषा में लिखा गया ग्रंथ है, तो यह कथन जो है वो आपको बिल्कुल क्या है, सत्य है। चार में पोलज एवं प्रतिभूमि से सामान्यतः उपज का एक बटा तीन भाग कर वसूल किया जाता था, ठीक है ना। तो यह कथन जो है बिल्कुल सत्य है, क्योंकि पोलज और प्रति जो होते थे वो आपको क्या होते थे, उपजाऊ भूमि होते थे। क्या होते थे, उपजाऊ भूमि होते थे, ठीक है ना। यानी कि आइन अकबरी के अनुसार भूमि को जो चार वर्गों में बांटा गया था, आपको पोलज प्रति, ठीक है ना, छच्छर बंजर, जिसमें से आपको पोलज प्रति जो था सबसे ज़्यादा क्या था कि आपको उपजाऊ होते थे। पाँच में अकबर के शासनकाल में अकाल तथा सूखा पड़ने के समय कृषकों को भूमि कर से छूट नहीं दी गई थी, तो यह कथन गलत है, क्योंकि अकबर जो था उदारवादी नीति का अनुसरण करते हुए क्या हुआ था कि आपको अकाल तथा सूखा पड़ने के समय क्या हुआ था कि किसानों को क्या हुआ था कि भूमि कर से छूट दिया था। छः में अकबर ने हुक्के से तंबाकू पीकर देखी थी, तो यह कथन बिल्कुल सत्य है 1604 में, ठीक है ना। सात में सर्वोत्तम फसलों को मुगल काल में जिन्स एक कामिल कहा जाता था, तो यह कथन जो है वो आपको बिल्कुल सत्य है, यानी कि मुगल काल में जो सर्वोत्तम फसलें होती थी उसको क्या कहा जाता था, जिन्स ए कामिल कहा जाता था। तो सात नंबर जो है वो आपको बिल्कुल क्या है, सत्य है। अब आइए, अब करा कि सही जोड़ा बनाइए, यानी कि इसमें जो मतलब सही जोड़ा बनाने में एक तरफ ग्रंथ है और एक तरफ उसके रचयिता है, इस पर आपको चर्चा करना है, ठीक है ना। तो देखिए क्या करा है, तबकात अकबरी, तो देखिए तबकात अकबरी के जो लेखक है निजामुद्दीन अहमद, ठीक है ना। फिर आपको तारीख ए फरिश्ता, तो देखिए तारीख ए फरिश्ता के जो लेखक है मोहम्मद यानी कि मुहम्मद कासिम फरिश्ता, ठीक है ना। तारीख ए फरिश्ता के लेखक कौन है, तो मुहम्मद कासिम फरिश्ता। तीन में है मुंतर मुंतर सब उत तवारीख, तो इसके जो लेखक है वो आपको अब्दुल कादिर बदायूनी है। तुजुक ए जहांगीरी, इसके लेखक जो है वो आपको जहांगीर है। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि बढ़िया से मिलान कर लेना है। अभी हम आपको स्क्रीन पर इन सारे चीज़ों को क्या की है बताए हैं, ठीक है ना। दो में एक तरफ है सिक्का और एक प्रकार है उसका प्रकार। तो आइए सबसे पहले इसको जान लेते हैं, तब मुगल काल में चलने वाले सभी सिक्कों के बारे में जानेंगे। तो देखिए सबसे पहले कह रहा है इलाही, क्या है इलाही। तो देखिए मुगल काल में सर्वाधिक चलने वाले सोने के सिक्के को इलाही कहा जाता था। अगर आपसे प्रश्न किया जाएगा कि मुगल काल में सर्वाधिक चलने वाले सोने के सिक्के को क्या कहा जाता था, तो वो आपको इलाही कहा जाता था, ठीक है ना। तीन चीज़ों का आपको बढ़िया से देख लेना है। फिर है आपको जीतल। तो देखिए मुगल काल में क्या होता था कि तांबे का जो सबसे छोटा सिक्का होता था उसको जीतल कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जीतल कहा जाता था। फिर है दाम।
तो देखिए मुगल काल में तांबे का सिक्का जो एक का मतलब रुपये का एक बटा दस भाग होता था उसको दाम कहा जाता था। फिर आपको रुपया, तो यह चांदी का क्या होता था, सिक्का होता था, ठीक है ना। तो आइए तो मुगल काल में जो चलने वाले जो कुछ सिक्के हैं, ठीक है ना, इस सिक्के के बारे में जानते हैं। तो देखिए मुगल काल के जो कुछ प्रमुख मतलब कि सिक्के हैं उसमें सबसे पहला है संसब। तो यह सबसे बड़ा सोने का सिक्का होता था और यह 101 तोले का था और यह बड़े लेन देन में प्रयोग होते थे। इलाही सर्वाधिक चलने वाले सोने के सिक्के अभी बताए थे। रुपया यह चांदी का सिक्का होता था, अभी आपने देखा है। जलाली यह चौकोर चांदी का सिक्का होता था। दाम यह तांबे का सिक्का था जो रुपये का एक बटा दस भाग होता था। जीतल यह तांबे का सबसे छोटा सिक्का था, ठीक है ना। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि बढ़िया से देख लेना है, क्या कर लेना है, देख लेना है, ठीक है ना। तो अकबर ने सिक्कों पर क्या किया था कि अपनी आकृति जो थी अंकित नहीं कराई, मगर उसके जो पुत्र थे जहांगीर द्वारा वो क्या हुआ था कि सिक्कों पर जो मतलब आकृतियां है वो अंकित कराई गई थी। तो आप जानते होइएगा कि नूरजहां मुगल काल की पहली ऐसा मतलब कि ऐसी महिला थी जिसका नाम जो था, चित्र जो था वो आपको सिक्कों पर भी क्या होते थे, मिलते थे। तो इन सारे चीज़ों को आपको बढ़िया से देख लेना है। तो अगर हम यहाँ से प्रश्न करेंगे कि इलाही क्या था, तो मुगल काल में सर्वाधिक चलने वाले सोने का सिक्का। जीतल क्या था, तो यह आपको तांबा का सबसे छोटा सिक्का था। दाम क्या था, ठीक है ना, देखिए क्या कह रहा है दाम, तो यह तांबे का मतलब सिक्का होता था जो रुपये का एक बटा दस होता था। उसके बाद रुपया, तो यह चांदी का सिक्का होता था। तो इन सारे चीज़ों को आपको वीडियो को पॉज करके बढ़िया से देख लेना है। और ये सारे क्वेश्चन जो है आपके क्या होते हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। जैसे कि आप रेलवे, एसएससी, बैंकिंग या किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो उसमें यह क्वेश्चन नॉर्मल में पूछा जाएगा। लेकिन अगर वहीं आप चले जाते हैं आपको अधिकारी ग्रेड की तैयारी करने, तो उसमें क्या हो जाएगा कि चार पाँच ऑप्शन दिए जाएंगे, उसमें से आपको छाटना रहेगा। तो देखिए कहीं ना कहीं इन सारे चीज़ों की जो बेस बनती है हमारे टेक्स्ट बुक से ही बनती है, ठीक है ना। तो ये जो टॉपिक है ये आपको प्रतियोगी परीक्षाओं के छात्रों के लिए भी, और इसके अलावा जो ऐसे छात्र हैं जो आपको क्या है कि ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम देंगे उनके लिए तो खैर यह बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो इन सारे चीज़ों को आपको क्या करना है कि वीडियो को पॉज करके बढ़िया से देख लेना है। और आप लोगों को जहां भी दिक्कत होगी आप लोग कमेंट करके बताइएगा, आपकी समस्या का हम हर संभव समाधान करने का प्रयास करेंगे। और देखिए आप लोगों को रेगुलर एक वीडियो मिलेगी, ठीक है ना। जैसे अभी हिस्ट्री का मतलब ये सीरीज चला है, हिस्ट्री जब समाप्त हो जाएगी फिर आपको पॉलिटिकल को समाप्त करेंगे, फिर ज्योग्राफी होगी, ठीक है ना, इकोनॉमिक्स होगी, साइकोलॉजी होगी, ठीक है ना। फिर आपको लास्ट में क्या होगा कि हिंदी व्याकरण जो है वह भी आपको क्या होगा कि आपको मतलब कि यूट्यूब पे ही आपको वो सारे के सारे चीज़ें होंगे वो पढ़ाए जाएंगे। तो आप लोग पेशेंस बनाए रखिए, आपके तैयारी जो है काफ़ी अच्छे होंगे, ठीक है ना। चलिए अब देखिए क्या करा है कि एक शब्द में उत्तर दीजिए, क्या दीजिए, एक शब्द में उत्तर दीजिए। क्या कह रहा है, अशोक और गांधी के बीच में उनकी जोड़ी का एक ही पुरुष हमारे देश में पैदा हुआ, वह अकबर था। यह कथन किसने लिखा है? तो यह आपको राहुल सांकृत्यायन ने लिखा था। कौन लिखा था? राहुल सांकृत्यायन ने। अकबर के धार्मिक रूप से सहिष्णु होने के कारण अकबर को क्या कहा जाता है, तो आपको राष्ट्रीय शासक भी कहा जाता है। तो इन सब चीज़ को आपको याद रखना है। तो एक का सही आंसर हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन। दो में अबुल फजल ने अपनी कृति अकबरनामा तथा आइन अकबरी मूलतः किस भाषा में लिखी है? तो आपको बताए थे ये आपको फारसी भाषा में। ये जो अ, <clears throat> मतलब अकबरनामा है इसको तीन खंडों में बांटा गया, आइन अकबरी को पांच भागों में बांटा गया। तो इन सारे चीज़ों को आपको वीडियो को पॉज करके बढ़िया से देख लेना है। चलिए तीन में अकबर भू राजस्व किस रूप में प्राप्त करना चाहता था? तो देखिए अकबर जो था यह भू राजस्व जो था वह नकदी रूप में प्राप्त करना चाहता था। चार में आइन अकबरी में कर निर्धारण की किन तीन प्रणालियों का उल्लेख है? तो देखिए आइन अकबरी में कर निर्धारण की तीन प्रणाली जो है उसमें आपको कौन कौन है? तो देखिए तो उसमें सबसे पहले जो है आपको गला बख्शी है, जब्ती है और एक जो था वो आपको क्या था, नक्श था। क्या था? नक्श था। तो इन सारे चीज़ों को आपको बढ़िया से क्या कर लेना है कि देख लेना है कि मुगल काल में कर निर्धारण की तीन प्रणाली थी, इसका वर्णन आपको आइन अकबरी में भी मिलता है। सबसे पहला था आपको गला बख्शी, ठीक है ना। तो गला बख्शी में जो था इसको आपको मतलब कि तीन वर्गों में बांटा गया था, जैसे खेत बटाई, लंका बटाई, रास बटाई। तो यह भारत में कर निर्धारण की सबसे प्राचीन प्रणाली थी। दूसरा था आपको रास बटाई, सॉरी लंक बटाई। तीसरा जो था वो आपको रास बटाई। तो इन सारे चीज़ों को बढ़िया से क्या कर लेना है कि देख लेना है, ठीक है ना। तो ये सभी जो बांटा गया था ये आपको गल्ला बख्शी को ही बांटा गया था। उसके बाद है आपको क्या है कि जब्ती। तो जब्ती में क्या होता था, किसान और सरकार के बीच में एक समझौता होता था, ठीक है ना, जिसके तहत तीन या चार या उससे अधिक वर्ष के लिए प्रति बीघा लगान को निश्चित किया जाता था। नस्क, जिसको कनकुत प्रणाली भी कहते हैं, इसके तहत जमीन की पैदावार को मोटे तौर पर क्या होता था, आंक लिया जाता था। तो यहाँ से अगर दो नंबर में आपसे प्रश्न किया जाएगा कि मुगल काल में कर निर्धारण की प्रणालियों का वर्णन करें, तो हम कहेंगे कि आइन अकबरी में कर निर्धारण की तीन प्रणालियों का उल्लेख मिलता है, जिसमें आपको सबसे पहला गला बख्शी, जो कि यह कर निर्धारण की सबसे प्राचीन प्रणाली थी और इसे तीन वर्गों में क्या किया गया था कि बांटा गया था। सबसे पहला खेत बटाई, दूसरा था लंक बटाई, तीसरा था रास बटाई, ठीक है ना। उसके बाद कर निर्धारण की जो दूसरी प्रणाली थी वह था आपको जब्ती, और तीसरी जो थी वो आपको नस्क थी। तो इन सारे चीज़ों का जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, ठीक है ना, वो आपको क्या होगा कि टेलीग्राम चैनल में मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो आप लोग पेशेंस बनाए रखें, ठीक है। तो वही कह रहा है आपको <clears throat> प्रश्न जो है आपका कि आइन अकबरी में कर निर्धारण की किन तीन प्रणालियों का उल्लेख है, तो आप कहेंगे क्या, तो सबसे पहले गला बख्शी जिसको बटाई भी कहा जाता था, जब्ती और नस्क, ठीक है ना। चलिए उसके बाद है पांचवा, मुगल काल में मुख्यतः सिंचाई के लिए किन साधनों का प्रयोग किया जाता था? तो देखिए मुगल काल में मुख्यतः सिंचाई के लिए क्या होता था कि आपको कुएं और नहरों का क्या किया जाता था, प्रयोग किया जाता था। तीन चीज़ों का आपको बढ़िया से क्या कर लेना है, देख लेना है। चलिए छठा, अबुल फजल के ग्रंथ आइन अकबरी से मुगल काल में प्रचलित कौन सी भू राजस्व व्यवस्था की जानकारी मिलती है? तो देखिए अबुल फजल के ग्रंथ आइन अकबरी से मुगल काल में प्रचलित जो है वो आपको जमींदारी प्रथा जो है उसके बारे में हमें क्या होती है कि जानकारी मिलती है, ठीक है। तो छह का आंसर हो जाएगा जमींदारी। सात में मुगल काल में कौन सी फ-, अ, मुगल काल में कौन सी फसलों की खेती की जाती थी? तो देखिए मुगल काल में क्या होता था कि मुख्यतः रबी फसल जिसको बसंत फसल भी कहा जाता है, इसके अलावा खरीफ फसल जिसको पतझड़ फसल भी कहे जाते हैं, तो इन दो फसलों की खेती की जाती थी। तो देखिए रबी फसल जो होते हैं वो आपको <clears throat> मतलब शरद ऋतु में बोई जाती है, जबकि आपको खरीफ फसल जो होते हैं वो आपको वर्षा ऋतु में बोई जाती है। तो इन चीज़ों को भी आपको याद रखना है। चलिए आठ में मुगल काल में सर्वोत्तम फसलें को क्या कहा जाता था? तो देखिए मुगल काल में सर्वोत्तम फसलों को क्या कहा जाता था? तो जिन्स एक कामिल कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जिन्स एक कामिल। तो इन चीज़ों को याद रखना है। चलिए उसके बाद है आपको नौवां नंबर, तबकात अकबरी किसकी कृति है? तो ये आपको निजामुद्दीन अहमद की कृति है। फिर आपको दस में आइन अकबरी का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद कौन किया था? तो आइन अकबरी का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद ब्लाचमैन और जेरेट ने किया था। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये सारे टॉपिक आपको आसानी से समझ में आ गए होंगे। अगर आप लोगों को इस टॉपिक में कहीं से किसी प्रकार की समस्या होती है तो आप लोग कमेंट करके बताओगे, आपकी समस्या का हम हर संभव समाधान करने का प्रयास करेंगे। और जो भी वीडियो आपको प्रोवाइड की जा रही है उसको आप जरूर देखिए, इससे क्या होगा कि आपको बोर्ड एग्जाम में फ़ायदे मिलेंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्र छात्राएं आप भी ध्यान देंगे कि जो भी वीडियो प्रोवाइड की जा की जा रही है उसको आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे। इससे क्या होगा कि आप तो पहले से सारे चीज़ पढ़े हुए हैं, इससे आपका क्या हो जाएगा, रिवीजन हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस क्लास को हम यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं एक बेहतर क्लास के साथ कल। जब तक के लिए आप लोगों से सुविधा, take care all of you.